हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं EMRS test paper और इसी सीरीज़ में 3 टेस्ट पेपर सैम्पल पेपर्स हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं EMRS test paper 4। और फ्रेंड्स, ये जो टेस्ट पेपर है ये प्रैक्टिस सेट है और इवन यहाँ 100 MCQ जैसा आप जानते हैं हमने एग्जाम लाइक प्रैक्टिस में लिए हैं। तो इसमें आज के लेक्चर में हम 50 MCQs को एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए friends, without wasting any time let's start. देखिए पहला क्वेश्चन है, I found book you were asking for, a and the no article. Obviously grammar का क्वेश्चन है, आर्टिकल से क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि I found मुझे मिली book you were asking for, जिस बुक को आप पूछ रहे थे वो बुक मुझे मिल गई है। तो I found a book, an book, the book और no article. Obviously I found a book या the book, N तो देखिए कोई मतलब नहीं है। और a I found a book और I found the book, चूँकि उस स्पेसिफिक बुक की बात हो गई है जिसको आप ढूंढ रहे थे, तो इसलिए हम एक ए ना यूज़ करके क्या यूज़ करेंगे, यहाँ द का हम यूज़ करेंगे। क्लियर फ्रेंड्स, सेकंड क्वेश्चन में बढ़ जाते हैं। गंगा इज, अच्छा स्पेस पहले भी है, सेक्रेड रिवर, तो ए गंगा और the, the Ganga, the sacred river और द ए और नो आर्टिकल। तो देखिए क्या है, द गंगा, चूँकि गंगा हो गया, ठीक, तो यूनिक हो गया अपने आप में। इससे पहले हम क्या लगाएंगे, द का यूज़ करेंगे और the Ganga is a sacred river. Clear friends, तो पहला आर्टिकल the और सेकंड आर्टिकल यहाँ ए। बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, where are my kept the spectacles, spectacle, spectacles और स्पेक्टिकल। तो देखिए यहाँ स्पेक्टिकल्स की बात करें कि चश्मा जो है या चश्मे, तो जो स्पेक्टिकल्स होते हैं हिंदी में आप इसको कहते हैं चश्मा, लेकिन English में इसको कहा जाता है spectacles. Clear, where are my spectacles. और स्पेक्टिकल्स में भी ध्यान रखें, आ स्पेक्टिकल्स, the spectacles, तो स्पेक्टिकल तो यहाँ होगा नहीं, इन तीन में से कोई आपका राइट ऑप्शन होना चाहिए। तो where are my spectacles, clear. The spectacles का कोई मतलब नहीं, कोई स्पेसिफाई यहाँ हमने नहीं किया है स्पेक्टिकल्स और ए स्पेक्टिकल्स में आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि स्पेक्टिकल्स कहा जाता है वहाँ हम यूज़ करते हैं अ पेयर ऑफ स्पेक्टिकल्स, अगर हम एक जोड़ी चश्मे की बात करते हैं। क्लियर, यानी एक पेयर ऑफ स्पेक्टिकल्स। अगर हिंदी में हम कह रहे हैं तो हम कहेंगे चश्मा और English में कह रहे हैं अ पेयर ऑफ स्पेक्टिकल्स या स्पेक्टिकल। तो यहाँ देखिए अ पेयर का भी कोई मतलब नहीं है, यहाँ तो हम केवल स्पेक्टिकल्स का यूज़ करेंगे। Clear, where are my spectacles kept.
The plural of curriculum will be, curriculum जानते हैं पाठ्यक्रम कोई होता है उसको कुरिकुलम कहा जाता है। तो कुरिकुला, कुरिकुलम्स, कुरिकुलम और कुरिकुलमेक्स, तो ऑब्वियसली कुरिकुलम का हो जाएगा कुरिकुला। क्लियर? स्पेलिंग बहुत अच्छी है, एक बार देख लीजिएगा। C U double R I curie, C U L U M, ऐसे इसको दो सेगमेंट पे बांट के याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है द एंड सून केम। तो यानी जो बोल्ड वर्ड है इसका ये क्या पूछ रहा है, एडवर्ब पूछ रहा है। द एंड सून केम, कि सून जो है वो किस प्रकार की एडवर्ब है। तो देखिए adverb of time soon, time, frequency, manner and degree. तो भाई सून की बात करें, द एंड सून केम, जो अंत है वो जल्दी आ गया। क्लियर? तो देखिए डिग्री की कोई बात नहीं है, यू एडवर्ब ऑफ मैनर का कोई मतलब नहीं, फ्रीक्वेंसी का कोई मतलब नहीं, ऑब्वियसली एडवर्ब ऑफ टाइम होगा, सीधा सीधा सा। Okay, you are quite wrong. अच्छा, कुछ आप लोगों की शिकायत थी कि इसमें फॉन्ट थोड़ा सा छोटा है, तो फॉन्ट मैंने बढ़ा दिया है यहाँ। क्लियर? इन MCQs में। तो you are quite wrong, quite wrong का मतलब है कि आप पूरी तरह से गलत हो। तो देखिए क्वाइट क्या है, प्लेस, फ्रीक्वेंसी, मैनर और डिग्री। भाई प्लेस को कोई मतलब नहीं, फ्रीक्वेंसी नहीं बता रहा, मैनर नहीं बता रहा, और डिग्री ऑब्वियसली डिग्री बता रहा है, कितने रोंग हो, ज़्यादा रोंग हो, पूरी तरह रोंग हो। तो एडवर्ब ऑफ डिग्री में इसको आप कंसीडर कीजिए। चलिए, does he even suspect the danger, बताना आपको adjective, adverb, adjective, noun, adverb and pronoun. तो इस इवन में आपको बताना है यहाँ क्या पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो भाई इवन की बात करें, does he even suspect, suspect को क्वालिफाई कर रहा है, तो इट शुड बी एडवर्ब, ना एडजेक्टिव ना नाउन ना प्रोनाउन, ये क्या होगा, एडवर्ब होगा। Clear friends? One day I met him in the street, एक दिन मैं उससे गली में मिला। तो वन डे, डे को क्वालिफाई कर रहा है ऑब्वियसली, तो adjective, noun, adverb and pronoun, तो it should be adjective, adjective होना चाहिए। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा, एक दो क्वेश्चंस पे कुछ का आपका कमेंट आया था कि प्लीज़ एक्सप्लेन। भाई एक्सप्लेन <laughs> करना बहुत, अगर हर चीज़ को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करने लगे तो पता लगा फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ टू थ्री थ्री आवर्स में बैठेंगे, ठीक। तो आपके लिए भी बहुत टायरसम हो जाएगा।
तो जहाँ ज़रूरत लगती है मुझे एक्सप्लेन करने की मैं कर देता हूँ, अदरवाइज़ तो आपको सीधा आंसर मैं बता रहा हूँ यहाँ एक्सप्लेन करके। If I had played well I would have won the match, कि अगर मैं अच्छा खेला होता तो मैं मैच को जीत जाता। क्लियर, ये स्ट्रक्चर है। अगर मैं अच्छा खेला होता, conditional sentence, I would have won the match. और कंडीशनल में भी थर्ड कंडीशनल, क्लियर, कंडीशनल पढ़े होंगे आपने। तो if I had played well I would have, देखिए मुझे यहाँ कोई गलती यहाँ नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि हैड प्लेड वेल ऑलरेडी इसने दे दिया और इधर वुड हैव दे दिया। तो I played well, I play well, I am playing well. अब सीधा सा आइए नो इम्प्रूवमेंट पे। Neither of them went to the cinema, उनमें से कोई भी सिनेमा नहीं गया। नाइदर ऑफ, क्लियर, चलिए देखते हैं नाइदर ऑफ देम, ठीक है, इसको वेंट को कह रहा है, neither of them went, both of them did not go, both did not go, neither went और नो इम्प्रूवमेंट। भाई नाइदर ऑफ देम की बात कर रहा है। देखिए नाइदर और आइदर जो यूज़ करते हैं फॉर टू, दो वस्तुओं के लिए, दो व्यक्तियों के लिए हम आइदर नाइदर को यूज़ करते हैं। तो ये बिल्कुल ठीक यूज़ है, इसमें भी नो इम्प्रूवमेंट पे आप जाइए मेरे विचार से। और आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। He was very friendly enough to help me when I was in trouble. He was okay very friendly enough, ठीक है, टू हेल्प मी, मेरी मदद करने के लिए, व्हेन आई वाज ट्रबल। देखिए पहली नज़र में इस तरह के क्वेश्चन, ही वॉज, बिल्कुल कोई गलती इसमें नहीं है। When I was in trouble बिल्कुल ठीक है, तो इन दोनों में से किसी में गलती होगी। To help me, was friendly enough to help me, तो यहाँ भी कोई गलती नज़र नहीं आ रही। वो वॉज वेरी फ्रेंडली इनफ, अब यहाँ नोटिस कीजिए वेरी भी आ रहा है और इनफ भी आ रहा है, या ही वॉज फ्रेंडली इनफ होना चाहिए था to help me when I was in trouble, कि वो बहुत फ्रेंडली था मेरे लिए जब मेरी हेल्प करने के लिए जब मैं मुसीबत में था, मैं परेशानी में था। तो यहाँ जो एरर दिख रही है ये वेरी नहीं आना चाहिए, फ्रेंडली इनफ आना चाहिए था। तो सुपरफ्लुअस यूज जो है जिसको कहते हैं हम, यानी जहाँ ज़रूरत से ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और फिर भी एडिशनल वर्ड ठूसा हुआ है, तो ये वाला बी वाला ऑप्शन आपका ठीक होना चाहिए। आगे बढ़ जाते हैं। The need to set up a good library in the locality has been in the minds of people for some time. Okay, अब एक एक सेंटेंस को देख लें, यहाँ सेंटेंस लिख दिया इसने, फिर यहीं से पार्ट पता लग जाएगा कि इसमें एरर है। The need to set up, setup की ज़रूरत, a good library in the locality, ठीक है, a good, okay, has been in the minds of people. अच्छा, हैज़ बीन, हैज़ ही आएगा क्या? हाँ, चूँकि अ गुड लाइब्रेरी की यहाँ बात हो रही है, has been the need to set up a good library in the locality, okay, subject the need हो गया, तो इसके हिसाब से हैज़ है, ठीक है, has been in the minds of people, okay, minds of people and for some time, ठीक, और नो एरर। भाई इसमें भी मुझे कोई गलती नहीं नज़र आ रही है। The need to set up, देखिए पूरा फ्लो सेंटेंस का बिल्कुल चल रहा है। Good library in the locality has been in the minds of people for some time. 13 question, to make him succeed, okay, the correct thing to do is to punish him until he does not try, ठीक है। तो यहाँ नोटिस करें आप, टू मेक हिम सक्सीड, उसको सफल होने के लिए the correct thing to do, जो सही काम करना है वो क्या है, इज टू पनिश हिम, उसको पनिश देना है until he does not try, जब तक वो कोशिश नहीं करता। तो देखिए कोई तीनों सेक्शन में कोई एरर नहीं है। बात अगर फोर्थ सेक्शन की करें, अनटिल भी आ रहा है और नॉट भी आ रहा है। भाई अनटिल जो होता है वो अपने आप में नेगेटिव होता है, तो अनटिल के साथ आप नॉट का यूज़ नहीं करेंगे। क्लियर हो गई बात? तो अनटिल ही ट्राइज यहाँ होना चाहिए, ठीक है भाई, ओके। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। Children often quarrel on petty issues, no error. Children often quarrel on, ठीक, कोई गलती नहीं। क्वारल ऑन पैटी इश्यूज, देखिए पैटी में कोई नहीं, इश्यूज में कोई नहीं, तो क्वारल ऑन में कहीं ना कहीं गलती होगी। क्लियर? तो यहाँ जो क्वारल ऑन जो है सही प्रपोजिशन का यूज़ नहीं है, यहाँ तक क्वारल ओवर आता है। जब आप किसी चीज़ पे झगड़ते हैं, बच्चे हैं छोटी-छोटी बातों पर झगड़ते हैं, तो वहाँ क्वारल ओवर का आप यूज़ कीजिए, ऑन का नहीं। क्लियर हो गया sentence. Her, has somebody broken the window, किसी ने विंडो को तोड़ दिया है, क्या है यहाँ पे, has the window been broken. Okay, यहाँ है आपका वॉइस चेंज करने के लिए, had the window been broken by somebody, has the window been broken by somebody, has been the window broken. Sentence देख लीजिए, has someone, has somebody broken the window, तो हैज सबसे पहले आपका आ गया, हैज का हैज, क्योंकि समबडी और सब, अ, ऑब्जेक्ट आपका विंडो सेम है, तो हैज विंडो अच्छा दा भी दे रखा है तो हैज़ द विंडो, चूँकि प्रेजेंट परफेक्ट है बीन आ गया, वर्ब है आपकी broken, has the window been broken, और बाय सब्जेक्ट आपका समबडी, बाय समबडी। तो ये सेंटेंस बन गया आपका has the window been broken by somebody. Clear हो गया सेंटेंस। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। The boys elected Mohan captain, तो वॉइस चेंज करनी है अभी। द बॉयज़, देखिए सब्जेक्ट है द बॉयज़, ऑब्जेक्ट है मोहन, मोहन को क्या चुना, कैप्टन, और कैप्टन क्या है यहाँ कॉम्प्लीमेंट है। तो मोहन, और चूंकि इलेक्टेड है पास्ट टेंस से, तो Mohan was elected captain by the boys, ये सेंटेंस आपका हो जाएगा। इस तरह का कोई सेंटेंस अगर आता है तो तुरंत उसको आप पैसिव बनाइए, या डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन तुरंत बनाइए, वहीं पे क्वेश्चन पेपर पे ही बना दीजिए, फिर आप ऑप्शन पढ़िएगा। क्लियर, वो ज़्यादा कहीं अच्छा मेथड होता है इस तरह क्वेश्चन करने का। तो the boys were elected, Mohan is elected और मोहन वॉज इलेक्टेड, तो ये सी वाला ऑप्शन आपका हो गया, Mohan was elected captain. He has been very much indulgent, okay, to his children. भाई इंडल्ज के साथ में आता है इंडल्ज इन मेरे विचार से, और यहाँ इंडल्जेंट कह रहा है तो इंडल्जेंट में हो जाना चाहिए कि वो बहुत ज़्यादा इंडल्ज रहता है किससे, अपने बच्चों से। तो इंडल्जेंट प्रपोजिशन मेरे विचार से यहाँ टू होना चाहिए। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। His statement was tantamount, tantamount के साथ एक प्रपोजिशन आप यूज़ करते हैं टू, टेंटामाउंट टू, किसी चीज़ के इक्वल हो जाना, बराबर हो जाना, वहाँ टेंटामाउंट टू का यूज़ करते हैं। क्लियर, तो टेंटामाउंट बस यहाँ टू को आप प्रपोजिशन को यहाँ कलेक्ट करेक्ट कर दीजिए। और suddenly we were enveloped dense fog, तो we were enveloped to for of in, तो एनवलप्ड इन डेंस फॉग, हम एनवलप्ड हो गए किससे, डेंस फॉग से। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा, फॉरेन वर्ड्स आ गए। अब इनिशियो लेटिन वर्ड है। इनिशियो, देखिए इनिशियो से आपको एक हिंट मिल रहा है, इनिशियल किसी चीज़ की शुरुआत, यानी किसी चीज़ को इनिशिएट करना। तो अब इनिशियो आपका हो गया फ्रॉम द बिगिनिंग, ओके, बिल्कुल सीधा सा। By faith and love, at the lucky moment और अ मैन ऑफ जीनियस, कुछ नहीं, आ, सीधा हिंट मिल गया यहाँ। और बेनालाइट, बेनालाइट आपका हो गया फ्रेंच वर्ड है, जिसका मतलब होता है from the effect to the cause, at any price, trifles and at first sight. तो बेनालाइट होता है फ्रेंड्स, ट्रिफल को हम बेनालाइट कहते हैं।
क्लियर? क्या? ट्रिफल्स, छोटी छोटी जो चीज़ें होती है उनके लिए बैनलाइट कहा जाता है। आगे बढ़ जाते हैं, एग्जाम्पली ग्रेशिया। ओके, जिसको आप इजी कहते हैं, एग्जाम्पली ग्रेशिया, कहीं आप उदाहरण के लिए आप इजी का यूज़ करते हैं तो उसकी शॉर्ट फॉर्म, ये एग्जाम्पली ग्रेशिया की आपकी शॉर्ट फॉर्म इजी होती है। तो क्या है, फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए आप एग्जाम्पल ग्रेशिया का यूज़ करते हैं तो ये सी ऑप्शन आपका हो गया। At snail's pace, okay, idiom से क्वेश्चन आ गया है। एट स्नेल्स पेस, स्नेल कहते हैं फ्रेंड्स जो घोंघा होता है, एक आपका जो पॉन्ड होता है, तालाब, उसमें मिलता है या नदी में मिलता पाया जाता है, साफ पानी में पाया जाता है स्नेल। तो स्नेल्स पेस यानी स्नेल की गति, to do things very slowly, बहुत धीमे से कोई चीज़ करना, कोई काम करना, to lack interest in work, काम में कम इंटरेस्ट होना, to do things in methodical method methodical manner, methodical manner में कोई काम करना। ऑब्वियसली अगर स्नेल की बात करें तो जब आप स्नेल स्लो चलता है, वेरी स्लो, बहुत धीमी गति से, तो जब आप कोई काम वेरी स्लोली कर रहे हैं तब आप कहते हैं घोंघे की गति, snail's pace. Clear? To have something up one's sleeve, to have something up one's sleeve. देखिए अप वन स्लीव का अगर आप मतलब है, समथिंग अप वन स्लीव का मतलब हो गया टू कीप अ प्लान और आइडिया सीक्रेट। जब किसी प्लान को, आइडिया को आप सीक्रेट रखते हैं, जब तक को आप उसको ज़रूरत नहीं पड़ती आपको उसको सीक्रेट रखने की, क्लियर, तब आप ईडियम यूज़ करते हैं to have something up one's sleeve. तो having a practical plan, important project, ambitious plan और सीक्रेट प्लान, इसको आप टिक कीजिए। यहाँ इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट पे मत चले जाइएगा, कभी कंफ्यूज होके यहाँ इसको कर दें। बढ़ते हैं आगे। He was progressing by leaps and bounds because of hard work, कि वो लीप्स एंड बाउंड्स कहते हैं दिन दूनी रात चौनी प्रगति कर रहा है। क्लियर? तो rapidly, slowly, peacefully and strongly. तो भाई रैपिडली आएगा, स्ट्रांगली का या स्लोली का या पीसफुली का कोई यहाँ मतलब नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं, find the correct spelling. Okay, ricochet, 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 बड़ा प्यारा सा वर्ड दिया रिकोशेट। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, जो गोली होती है बंदूक की, वो किसी ऑब्जेक्ट से टकराई और टकरा के वापस लौट जाती है। तो गोली का टकरा कर वापस लौटना क्या कहलाता है? रिकोशेट कहलाता है। और स्पेलिंग में बता दूं आपको, आर आई सी ओ रिको और C H E T chet, ricochet, ये स्पेलिंग इसकी होती है। तो आप बी ऑप्शन पे R I C O, okay, C H E T, A वाला नहीं, इस पे ई वाले पे जाइए, R I C O C H E T, clear, ricochet.
आगे correct spelling effervescence, okay effervescence, effervescence, E double F E R, effer V E S C E N C E, ये स्पेलिंग होती है। देखिए E double F E R V E S C E N C E. तो इफरवेसेंस होता है फ्रेंड्स जोश, या कहते हैं बिल्कुल उबाल, भाई खून में उबाल आ गया इसके, इफरवेसेंस, वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं। तो E double F E R V E S C E N C E, इस ऑप्शन पे, ए वाले ऑप्शन पे जाइए, बिल्कुल सही है। अच्छा, आगे बढ़ जाते हैं। करेक्ट स्पेलिंग इक्विलिब्रियम, यानी आपका जो संतुलन होता है उसके लिए आप इस वर्ड को यूज़ करते हैं। Equili, E Q U I L I, equili B R I U M, equilibrium, E Q U I L I, equili और ब्रियम। देखिए कौन सी spelling, E Q U I L I B R I, तो यही वाला ऑप्शन आपका फर्स्ट वाला ही ठीक हो गया। ओके, ये यहाँ एक क्वेश्चन पर ये मिस हो जाता है, I can't understand. Leer, lore, lark, littoral. चलिए इन वर्ड्स के मीनिंग मैं आपको बता दूं। देखिए लियर होता है आ, कोई आप लस्टफुल अगर आपका लुक कहीं होता है तो लियर होता है। लोर देखना होता है प्यार से। लार्क एक पक्षी होता है लवा, और लिटोरल होता है फ्रेंड्स जो सी शोर होता है या लेक का जो शोर होता है किनारे का, उसको लिटोरल हम कहते हैं। क्लियर? अब क्वेश्चन ऑप्शन ऑप्शन थे, क्वेश्चन हो तो क्लियर हो क्या पूछा था। विदाउट रिस्क ऑफ पनिशमेंट, जब पनिशमेंट का कोई रिस्क नहीं रहता तो इम्पुडेंट, इम्प्यूनिटी, इनएक्सोरेबल और इम्पर्ट्यूरेबल। देखिए भाई, बात अगर हम करें जब आप पनिशमेंट के रिस्क के बिना कोई काम होता है तो इसको आप कहते हैं impunity. Impunity without risk of punishment. Impudent होता है आपका असभ्य, अभद्र जिसको आप कह देते हैं। और इनएक्सोरेबल एक वर्ड आता है निष्ठुर, बिल्कुल कैलस जिसको आप कहते हैं, उसके लिए आप इनएक्सोरेबल यूज़ करते हैं। और इम्पर्टेबल आप क्या कहते हैं, जब अविचलित होते हैं, शांत होते हैं, तब इस वर्ड को आप यूज़ करते हैं। Clear friends? A hater of mankind, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह का, hater of mankind, hater of woman, hater of marriage, ये दो तीन क्वेश्चन आते हैं इस तरह के, या lover of marriage, lover of mankind. तो मीजनथ्रोप, मीजोगाइनिस्ट, फिलैंथ्रोपिस्ट और मीजोगैमिस्ट। देखिए फिलन होता है टू लव और मीजन होता है टू हेट।
क्लियर? तो एंथ्रोप, मैनकाइंड का मतलब होता है एंथ्रोप। क्लियर? एंथ्रोपोज का मतलब होता है मैनकाइंड। तो मीजन मीन्स हेट और एंथ्रोपोज मीन्स मैनकाइंड। तो हेटर ऑफ मैनकाइंड होता है मीजनथ्रोप। मीजन और गाइनिस्ट महिलाओं से का जो दुश्मन होता है, हेटर होता है, मीन्स घृणा करने वाला होता है, उसको मीजोगाइनिस्ट कहते हैं। फिलैंथ्रोपिस्ट होता है मानव जाति से प्रेम करने वाला, और मीजोगैमिस्ट होता है हेटर ऑफ गैमा यानी marriage, hater of marriage. Clear? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Latency means, latency, latency legal altercation, popular choice, series of similar responses and deep moan. तो सिमिलर रिस्पॉन्सेज की जो सीरीज होती है, क्लियर, उसको हम यूज, उसको हम कहते हैं लेटेंसी। या कोई चीज़ रिपीटेटिव होती है तो वहाँ भी लेटेंसी कही जाती है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Lugubrious means, lugubrious, mournful, sleek, deceitful and consolator. तो लुगुब्रियस की बात करें तो वेरी सैड या मॉर्नफुल जो होता है तब आप ल्यूगुब्रियस वहाँ वर्ड यूज करते हैं, यानी मॉर्नफुल यहाँ इसका मीनिंग हो गया। ओके, बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Disarray, destruction, confusion, revolution and inability. तो डिसएरी की बात करें तो डिसएरी आपका हो जाएगा भाई जो कंफ्यूजन होता है, जब आप डिसऑर्डर में कोई चीज़ को, किसी चीज़ को फेंक देते हैं या अपसेट होते हैं, तब आप डिसएरी का यूज़ करते हैं। क्लियर? तो डिसएरी हो गया आपका confusion. Seminal means bottom, original, ostracism and pensive. भाई सेमिनल की अगर बात करें तो सेमिनल होता है आपका जो सीड होते हैं या सीमन होता है रिप्रोडक्शन के लिए, वहाँ उससे रिलेटेड जो वर्ड्स होते हैं उसको सेमिनल कहते हैं। तो सीड या सीमन या रिप्रोडक्शन, और यहाँ कुछ भी नहीं है, बॉटम, ओरिजिनल, ओस्ट्रासिज्म, पेंसिव। तो बॉटम पर जाइए क्योंकि बॉटम होती है वो शुरुआत होती है किसी चीज़ की, seminal. Clear? Find the opposite of charming, opposite of charming, insolent, indignant, repulsive and handicapped. तो भाई कोई चीज़ चार्मिंग हो गई और कोई चीज़ रिपल्सिव हो गई। रिपल्सिव क्या हो गई? जो आकर्षक ना हो। चार्मिंग हो गई जो आकर्षक हो। क्लियर? अच्छा, आगे बढ़ते हैं। Find the opposite of abundance. Abundance कहते हैं प्रचुरता में कोई चीज़ होती है, जब चीज़ आप किसी अधिक मात्रा में होती है तब आप कहते हैं क्या, अबंडेंस। पॉवर्टी आपकी गरीबी हो जाती है, ओके, प्रचुरता और गरीबी। अच्छा, स्कैरसिटी आपकी कमी हो जाती है, फमाइन हो जाता है जिसको आप अकाल कह देते हैं। तो स्कैरसिटी आपकी हो गई, स्कैरसिटी कमी, अबंडेंस हो गई आपकी प्रचुरता। क्लियर? तो दोनों वर्ड अपोजिट हो गए। चलिए ये क्वेश्चन लिटरेचर से दिख रहा है। Which of the following poets does not belong to the lake school? Lake school की बात करें तो lake teachers, sorry lake authors, lake poets आपने पढ़े हैं जिसमें नाम लिया जाता है कॉलरिज का, सदी का और वर्ड्सवर्थ का। क्लियर? और कीट्स उसमें नहीं थे। तो चलिए लेक से और क्वेश्चन आपको लर्न करा दूं मैं। इन तीनों ऑथर्स की जो बर्थ और डेथ, डेथ है वो मुझे कमेंट करके फटाफट बता दीजिएगा। और मुझे लगता है दो दो साल का अंतर है वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज और सदी की बर्थ में। Why did Keats, Shelley call Keats one of the inheritors of unfulfilled renown? Shelley ने क्यों कहा है कीट्स के लिए one of the inheritors of unfulfilled renown? Because Keats died very young, क्योंकि कीट्स बहुत जल्दी मर गए। Because Keats could not get any famous, क्योंकि कीट्स जो है कोई प्रसिद्धि को नहीं पा पाए। Because Keats envied with the fame of Shelley as poet, क्योंकि कीट्स नफरत करते थे शैली की एक पोएट के रूप में प्रसिद्धि से। Because Keats could not get fame as poet only after, could get fame as poet only after his death. Yes, obviously आप इस क्वेश्चन पे जाइए, इस आंसर पे, फोर्थ पे, कि the inheritors of unfulfilled renown. भाई कीट्स को जो भी फेम मिली वो कब मिली? आफ्टर हिज डेथ। तो इसी बात को लेके शैली ने ऊपर वाली जो लाइन है ये कही है। Who says poetry is the record of the best and happiest moments of the happiest and best minds? भाई बेस्ट और हैप्पीएस्ट जो मोमेंट्स होते हैं हैप्पीएस्ट और बेस्ट Minds के, उनका जो रिकॉर्ड है दैट इज पोएट्री, वो पोएट्री होता है। बड़ी प्यारी सी ये डेफिनेशन है पोएट्री की, कीट्स, शैली, वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज किसने कही है? तो ऑब्वियसली ये डेफिनेशन किसकी है? शैली की है। Who wrote the poem A Song, Man of England? Okay, A Song, Man of England, Wordsworth, Keats, Shelley, Tennyson. Obviously भाई यहाँ क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है क्योंकि डेफिनेटली जो पोएम है कोई पॉपुलर पोएम नहीं है।
तो अब करिए जरा गैस करिए फटाफट, वर्ड्सवर्थ, कीट्स, शैली और टेनिसन से। मुझे पता है आपका जो आंसर जाएगा वो टेनिसन जाएगा, ओके, लेकिन टेनिसन की नहीं है, ये पोयम है पीबी शैली की, a song man of England. Okay, who are the nightingale of the poem Sweeney among the nightingales by Eliot. T S Eliot की पोएम थी एक, स्वीनी अमंग द नाइटिंगल्स। तो जो नाइटिंगल जो यूज़ किया है ऑथर ने इस वर्ड को, ये किसके लिए यूज़ किया है? बर्ड्स के, प्रोस्टिट्यूट्स के, सेफर्ड्स के एंड नन ऑफ दीज। तो नाइटिंगल जो वर्ड आया है ये आया है किसके? प्रोस्टिट्यूट्स के लिए। Which of the following poet wrote the essay Naipaul's India and Mine? Okay, बड़ा फेमस सा एसे था नायपाल का इंडिया, वी एस नायपॉल की यहाँ बात हो रही है। नायपॉल्स इंडिया एंड माइन, नायपॉल का भारत और मेरा भारत। कमला दास, पार्थसारथी, रामानुजम और निसिम इस्कल। तो ऑब्वियसली ये जो कोट है ये किसकी है? ये, अ, निसिम इस्कल की। Eskil spent his life in highly westernized circle in the cosmopolitan city of. Eskil को कहा जाता है एक अर्बन पोएट कहा जाता है ऑब्वियसली। तो इस्किल ने अपनी जो लाइफ को बिताया था वो हाईली वेस्टर्नाइज्ड सर्कल एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी में बिताया, जहाँ न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई। तो आपको ध्यान हो मुंबई में उनकी लाइफ जो है वो रही है। ओके, अच्छा, अर्बन पोएट इनको कहा जाता है। एक इस एक क्वेश्चन है कि होम स्पन फिलोसोफर किसको कहा जाता है? क्या होम स्पन, ये भी क्वेश्चन मिसिंग हो गया भाई, कहीं ये मिसिंग हो रहे हैं। Okay, home spun philosopher comment करके मुझे बता दीजिएगा, होम स्पन फिलोसोफर। और हिंट भी मैं दे दूं, एक अमेरिकन ऑथर रहे हैं जिनको कहा जाता है home spun philosopher. Mulk Raj Anand father was a clerk in. Question आया था भाई पीजीटी में, ये आया था 2003, सॉरी 13 में, जब मैं पीजीटी में बैठा था 13 वाले एग्जाम में, तभी क्वेश्चन पूछा गया था। तो बता दीजिए फटाफट कमेंट करके, मुल्क राज आनंद के फादर क्लर्क थे किसमें? Post office, bank, army and navy. तो वो थे फादर इनके आर्मी में क्लर्क थे। अच्छा, फादर का नाम मैं आप पे छोड़ता हूँ, कमेंट करके मुझे बताइए फटाफट। In Hemingway short story the capital of the world, Paco is diminutive of. Paco यहाँ इन्होंने वर्ड यूज़ किया है कि डिमिन्यूटिव है किसका? Picasso, Pikachu, Francisco and Patrick. तो अगर बात पैको की करें तो पैको इन्होंने डिमिन्यूटिव यूज़ किया है फ्रांसिस्को के लिए। Okay, What is the rhyming scheme of the poem Road Not Taken? Road Not Taken की राइमिंग स्कीम, ऑब्वियसली इस तरह के क्वेश्चन थोड़े से कंफ्यूजेबल हो जाते हैं क्योंकि हर पोएम की, हर पॉपुलर पोएम की राइमिंग स्कीम आपको नहीं पता होती, जबकि ये आपको पता होनी चाहिए। ओके, तो, अ, रोड नॉट टेकन की बात करें, iambic tetrameter, hexameter, pentameter, trochee, तो मेरे विचार से ये टेट्रामीटर में लिखी गई है, iambic pentameter, tetrameter. Who among the following is called a New England poet? अच्छा, न्यू इंग्लैंड एक इससे मिलता जुलता क्वेश्चन पीछे वाले किसी सेट में भी आया था, इस तरह ये तो नहीं था क्वेश्चन, रिपीट चेंज था वहाँ पर। तो न्यू इंग्लैंड पोएट किसको कहा जाता है? देखिए न्यू इंग्लैंड अगर बात करें, Robert Frost, Robinson, Williams and Ginsberg. तो न्यू इंग्लैंड कहा जाता है भाई रॉबर्ट फ्रॉस्ट को, New England poet. Okay, which poem, which kind of poem is When Lilac Last? When Lilac Last सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है, किसकी पोएम है, आ, है ना। तो मैं चलिए मैं, मैं ही आपको बता दूं, वॉल्ट विटमैन की है व्हेन लिलियक्स लास्ट। तो सोनेट, इलेजी एंड पैनिगायरिक। तो भाई ये पोएम है, एक इलेजी है व्हेन लिलियक लास्ट, और किस पे है इलेजी अगर है तो ये आपके लिए क्वेश्चन मेरा। In the Sleepers who tell Whitman the story of the Indian woman, his mother, father, soldier और history book. Sleepers में, Whitman tells, who tells Whitman, Whitman को इंडियन वुमन की जो कहानी सुनाती है वो उसकी माँ सुनाती है, हिज मदर यहाँ पर हो जाएगा क्वेश्चन आपका। ओके, तो ये 50 क्वेश्चन नंबरिंग, यहाँ एक क्वेश्चन मिसिंग था, तो 50 क्वेश्चन यहाँ आज आपके लिए हमने एक्सप्लेन किए। और लेक्चर कैसा लगा आपके 50 में से, अ, 50 या 49 जो भी रहा, इसमें से आपका स्कोर क्या रहा, एक ऑनेस्ट एक कमेंट आप ज़रूर छोड़ें। और हाँ, अभी तक Million Minds English ऐप आपने डाउनलोड नहीं किया है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा फटाफट। और जो MCQ Series चल रही है उससे तैयारी को और एक शार्पनेस दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, और हाँ फैमिली 94K हो गई है, अ, जल्दी से 100K की तरफ बढ़ रहे हैं हम, तो चलिए, अ, जल्दी से इसको 100K पहुंचाते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में आगे 50 क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए। And now thanks for watching this video.